लालच के चक्कर में बुरा भस गया शक्स अब दे रहा है रेहाई की दोहाई एक कहावत है जो हम बच्पन से सुनते और बोलते आए हैं कि भाईया लालच बहुत बुरी बला है क्योंकि कभी कभी इस लालच के चक्कर में लेने के देने पड़ जाते हैं लेकिन शायद पिंजरे में बैठे इस शक्स ने शायद इस कहावत को नजर अंदाज कर दिया नतीजा ये है कि जिस पिंजरे में तेंदुए जैसे खतरनाक जानवर को बंद होना चाहिए उस पिंजरे में ये बेचारा इंसान मेमने की तरह गड़गड़ा रहा है अब आप सोच रहे होंगे कि शायद इसे किसी ने पिंजरे में बंद कर दिया होगा लेकिन जनाव आप एकदम खलत हैं ये तो महुदय अपने किये के लिए अब पच्छता रहे हैं पूरी तफ्तीश से आपको मामला समझाएंगे उससे पहले इसका पूरा वीडियो देख लीजिए और सोच लीजिए कि सच में लालच बहुत बुरी बला है दरसल ये वीडियो सोचल मीडिया पर धडले से वाइरल हो रही है जिसमें ये इनसान खुद की आजादी की दुआई वह मौजूद लोगों से मांग रहा है बात दरसल ये है कि उत्तरप्रदेश के बुलंद शेहर जिले के बसेंदुआ गाउं के लोग पिछले कुछ समय से तेंदुए के आतंक से परेशान थे लिहाजा गाउवालों ने मिलकर तेंदुए को पकड़कर वन विभाक के हवाले करने का प्लान बनाया इसके लिए बकाइदा जाल बचाय गया और पिंजरे को यथा संभव जगे पर रख दिया गया खास बात ये है कि पिंजरे में तेंदुए आसानी से घुच जाए इसके लिए उसके शिकार का बंदोबस्त किया गया और एक मुर्गा वहां रख दिया गया रात को जब सब लोग अपने घर चले गए तब इन महाशय का खेल शुरू हुआ दरसल मुर्गा देखते ही इनके मुह में पानी आ गया और उसे चोरी करने का आननफानन में प्लान बना दिया लेकिन ये भूल गए कि मुर्गा पिंजरे में है तो जैसे ही महुदय पिंजरे में मुर्गा चुराने घुसे वैसे ही पिंजरा बंद हो गया और तब ही से लगलग कोमेंट्स कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ये घटना लालच बुरी बला है का सटीक उधारण हैं, किसी ने कहा कि लालच का नतीजा हमेशा बुरा ही होता है, कुल मिलाकर लोगों के इस मामले पर हसी आ रही है और वो अलग-अलग राय रख रहे हैं, तो दोस्तों आप से अब भी जाना चाहेंगे कि आपके इस वीडियो पर क्या राय है ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए One India Hindi